Ice network mining में लोग फ्री में हज़ारों लाखों रुपए बना चुके थे और इनका आइस ओपन नेटवर्क मतलब ION ब्लॉकचेन जो है वो आने वाला है, कुछ ही महीनों में आ जाएगा। और इसी बीच में इन्होंने एक नया माइनिंग प्रोजेक्ट लॉन्च किया है जो कि डाटा शेयरिंग का प्रोजेक्ट है, जिस तरीके से आपने अप्रॉक की माइनिंग किया है। तो यहाँ पर आपको फटाफट ज्वाइन कर लेना है। अभी आप इनका पूरा फुल डिटेल देखिए और डिटेल के साथ साथ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से जा करके हमारे टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि कोई भी latest update रहती है तो हम यहीं पर पोस्ट करते रहते हैं। तो चलिए अब चलते हैं इनके ट्विटर हैंडल पर और देखते हैं क्या है। इन्होंने अभी देखिए ये 10 मई को एक पोस्ट किया, we are thrilled to announce the beta release of the Frostbyte now available exclusively as an APK for Android users. मतलब Frostbyte mining का एपीके केवल अभी एंड्रॉयड यूजर्स के लिए अवेलेबल है, जो कि 10 मई को लॉन्च हुआ और आज 12 मई है। मतलब आप इनिशियल स्टेज पर हैं, यहाँ पर ज्वाइन करके एक बहुत बड़ी टीम खड़ी करके बहुत बड़ी अर्निंग कर सकते हैं। आइस कॉइन से या आइस टोकन से ज़्यादा बड़ी अर्निंग आपको यहाँ पर हो सकती है। तो ऐसी अपॉर्चुनिटी को आप मिस मत कीजिए। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के बटन को दबा करके ऑल टच कर लीजिए। लेकिन अभी इतनी ज़्यादा तेज़ी से लोग यहाँ पर यूज मतलब यूजर्स आ रहे हैं, ज्वाइन कर रहे हैं कि इनकी कैपेसिटी जो है वो जो ईमेल की थी वो आपकी हंड्रेड टू हंड्रेड फिफ्टी के की थी, यहाँ पर देख सकते हैं। इसे ये 10 दिन में 1 मिलियन कर लेंगे। मतलब ज्वाइन करते समय एक प्रॉब्लम आ रही है कि यहाँ पर OTP लोगों को नहीं रिसीव हो रही है। तो उसका एक सोल्यूशन है कि आप आउटलुक पर अकाउंट बना लीजिए। जैसे आपका Gmail पर अकाउंट बनता है वैसे आउटलुक पर अकाउंट बनता है। जैसे आपका कोई at the rate Gmail dot com होता है वैसे at the rate Outlook dot com होता है और उस पर आपकी तुरंत की तुरंत OTP आ जा रही है। ये तरीका मैं इसलिए बता रहा हूँ कि अगर आप 10 दिन का वेट करेंगे तो आप बहुत लेट हो जाएंगे और बहुत ज़्यादा यूज़र्स जो है आ जाएंगे, तब आपको टीम बनाने में भी दिक्कत होगी और आपकी अर्निंग पर काफ़ी बड़ा इफेक्ट पड़ेगा। तो वीडियो में बने रहिएगा, ध्यान से देखिएगा। ज्वाइनिंग लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जैसे ही ज्वाइनिंग लिंक को ओपन करेंगे आपको इस तरीके से पेज ओपन होगा। यहाँ पर आप Download APK करेंगे और इसके बाद डाउनलोड एनीवे करेंगे। इसके बाद यहाँ पर जाएंगे, यहाँ पर जाने के बाद आपको यहाँ पर मिलेगा पेज, यहाँ पर आपको पेज मिलेगा जहाँ पर 3 डॉट को टच करने के बाद डाउनलोड में जाएंगे। डाउनलोड में जाने के बाद ये देखिए आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है Frostbyte इस Frostbyte APK को टच करके आप इसे इंस्टॉल कर लेंगे। जैसे हमने यहाँ पर टच किया, इंस्टॉलर जस्ट वंस करना है। इसके बाद यहाँ पर अपडेट जहाँ आ रहा है वहाँ आपका शुरू में इंस्टॉल आएगा। यहाँ पर इंस्टॉल करने के बाद उस ऐप को आपको ओपन कर लेना है। ध्यान दीजिएगा, ऐप को ओपन करने के बाद आपको किस तरीके से आगे बढ़ना है ध्यान से इसको देखते रहिएगा, क्योंकि आगे टेक्निकल प्रॉब्लम ये है कि अगर आप Gmail वाला ईमेल डालते हैं तो आपको OTP नहीं आ रहा है। इसलिए उससे पहले आप Gmail डालने से पहले ये लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, Teligram पर मिल जाएगा। पहले Microsoft Outlook app को इंस्टॉल कर लीजिएगा। इंस्टॉल करने के बाद जैसे ही आप ओपन करेंगे ऐड अकाउंट आएगा और नीचे आएगा क्रिएट अकाउंट। आप क्रिएट अकाउंट पर जा करके वो आपसे मांगेगा आउटलुक मेल, तो आप वहां पर जो भी बनाना है वो लिख दीजिएगा। लास्ट में एट द रेट आउटलुक लिखा रहेगा। इसके बाद ओके करिएगा या सबमिट नीचे आएगा करिएगा। फिर आपसे पासवर्ड पूछेगा, पासवर्ड मिनिमम एट कैरेक्टर का केस सेंसिटिव बनाइएगा, मतलब छोटा बड़ा अक्षर एट द रेट या हैच में से कोई एक और कुछ गिनती मिला करके आठ होना चाहिए। इसके बाद आपका रियल नेम पूछेगा, आप अपना रियल नेम दीजिएगा जो आपके आईडी पर है। और इसके बाद डेट ऑफ बर्थ पूछेगा, वो भी डाल करके सबमिट करिएगा। लास्ट में कैप्चा वेरिफिकेशन आता है, ध्यान दीजिएगा, इसमें दो उंगली का डायरेक्शन इधर रहेगा उधर ही जो दूसरा सिंबल दिया रहेगा उसका भी डायरेक्शन करके ही आपको सबमिट करना है। इसमें हो सकती है कि आपको प्रॉब्लम हो, कुछ ज़्यादा टाइम लग सकता है, लेकिन आपको जिधर दो उंगली का सिंबल रहेगा दिए गए फिगर को उसी तरफ नीचे दो एरो दिया रहेगा, राइट लेफ्ट रोटेट करके उसी डायरेक्शन में ला करके ही सबमिट करना है। इसके बाद आपका आउटलुक अकाउंट बन जाएगा और जब आउटलुक अकाउंट बन जाएगा तो इस तरीके से ओपन होगा। देखिए यहाँ पर हमारा फ्रॉस्ट बाइट से वेरिफिकेशन कोड का ईमेल आ चुका है और ये ज़्यादा से ज़्यादा एक मिनट के अंदर आ रहा है, जबकि Gmail पर नहीं आ रहा है, क्योंकि आपने देखा इन्होंने अनाउंस भी किया है कि हमारा केवल 250 के ईमेल की कैपेसिटी है डेली की और ये ओवर हो जा रही है। वन मिलियन ये दस दिन में लाने वाले हैं, तो आपके पास अभी आउटलुक के अलावा और कोई रास्ता नहीं बचता है। अब जब आप ऐप को इंस्टॉल कर लेते हैं तो ऐप को इंस्टॉल करने के बाद जैसे ही आप ओपन करते हैं इस तरीके से ऑप्शन आता है। यहाँ पर आपको स्टार्ट शेयरिंग को टच करना है। जैसे ही आप स्टार्ट शेयरिंग को टच करते हैं, ध्यान दीजिएगा, आप जिस जैसे ही स्टार्ट शेयरिंग को टच करेंगे यहाँ पर ये पेज ओपन हो जाएगा। ये यहाँ पर ये बता रहा है कि आपको बैटरी डिसेबल बैटरी सेविंग मतलब बैटरी ऑप्टिमाइजेशन को डिसेबल करना है। उसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आप सेटिंग में चले जाइएगा। मोबाइल के मोबाइल के सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पर ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा। जैसे देखिए हमें यहाँ पर मिल रहा है ऐप्स के ऑप्शन को आप यहाँ पर देख लीजिएगा। ऊपर आपको कुछ ऐप्स दिखाई देंगे।
यहाँ पर देखिए सी ऑल, यहाँ पर आ जाइएगा और फ्रॉस्ट साइट यहाँ पर आप सर्च कर लीजिएगा, फ्रॉस्ट, ये देखिए फ्रॉस्ट बाइट। फ्रॉस्ट बाइट को सर्च करने के बाद आप ऐप बैटरी यूजर्स, यहाँ पर देखिए ऐप बैटरी यूजर्स आ गए। यहाँ पर ऑप्टिमाइज, रिस्ट्रिक्टेड, अनरिस्ट्रिक्टेड, अनरिस्ट्रिक्टेड को आपको टच कर देना है और allow battery usage in background, आपको जिस तरीके से भी लिखा मिलेगा, मतलब allow battery usage in background without restriction, इसी ऑप्शन को आपको टच कर देना है। इसके बाद ये टास्क पूरा हो जाएगा। जब ये टास्क पूरा हो जाएगा तो फिर आप यहाँ पर आ जाइएगा और फिर आगे जब टच करेंगे, आगे टच करने से पहले आप यहाँ पर आएंगे और यहाँ पर आने के बाद ये नीचे आपको सेटिंग का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस सेटिंग को टच करेंगे। पहले डिसेबल करना है बैटरी यूजेज को, मतलब ऑप्टिमाइजेशन से हटा करके बैकग्राउंड रनिंग अलाउ करना है, फिर सेटिंग पर आना है। जैसे ही आप सेटिंग को टच करेंगे इस तरीके से साइन अप और लॉगिन का ऑप्शन आ जाएगा और यहाँ पर ये वाला ऑप्शन हो सकता है कि आपका टिक ना हो तो इसे टच कर देंगे तो ये टिक हो जाएगा। इसके बाद तब जा कर के आप साइन अप को टच करेंगे। जब साइन अप को टच करेंगे तो साइन अप को टच करने के बाद आपको इस तरीके से पेज आएगा, ईमेल एड्रेस। अब यहाँ पर आपको अपने आउटलुक का डालना है, जैसे कुछ भी है Ganesh one two three at the rate Outlook dot com. डालने के बाद कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करने के बाद तीन डिजिट का ओ टी पी आएगा। फिर आप अपने आउटलुक ऐप में जाएंगे, ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद इस तरीके से मेल आया रहेगा, इसको ओपन करेंगे, यहाँ पर तीन डिजिट का कोड मिलेगा, उसे आप आ करके यहाँ पर डालेंगे। डालने के बाद जैसे ही सबमिट करेंगे फिर आपसे मांगेगा enter the code, are you ready, मतलब हु इन्विटेड यू. तो आपको यहाँ पर डालना है राणा देव, ध्यान दीजिएगा R A N A D E V, Rana Dev, ये हमारा REFER CODE है। आप यहाँ पर डालेंगे इंटर द REFER CODE और इसके बाद सबमिट करेंगे। सबमिट करने के बाद आपको बोलेगा इंटर योर निक नेम, आप यहाँ पर अपना यूज़र नेम जो भी बनाना चाहते हैं वो आप इंटर करिएगा। मैक्सिमम कम से कम चार का होना चाहिए, मैक्सिमम आपकी मर्जी, और सारे लेटर्स स्मॉल लेटर में लिखिएगा और इसके बाद कुछ डिजिट भी आप चाहें तो लगा सकते हैं, स्पेशल कैरेक्टर यहाँ पर नहीं लगेगा। इसके बाद नीचे फिनिश को टच कर देना है। जैसे ही आप फिनिश को टच करेंगे आपकी ज्वाइनिंग कंफर्म हो जाएगी और जब ज्वाइनिंग कंफर्म हो जाएगी तो आपका पेज कुछ इस तरीके से ओपन होगा और जब इस तरीके से ओपन होगा तो यहाँ पर आप देखेंगे ये माइनिंग चल रही है, यहाँ पर ये माइनिंग चल रही है पे आउट। अब हमारा जो एलोकेशन है, करंट बैलेंस हमको देखिए तैंतीस हज़ार तीन सौ तैंतीस मिल गया है। अब यहाँ पर आपको आना है, सेटिंग को टच करना है। सेटिंग को टच करने के बाद शेयर इंटरनेट एंड अर्न, इसको भी अलाउ कर देना है। अब होम पर आ जाना है। होम पर आने के बाद आपको invite friends and earn great bonus, यहाँ पर ज्वाइन करते ही फाइव डॉलर का आपको इनका टोकन मिलेगा और इसके बाद जो आपसे जुड़ेगा आपका REFER CODE डालेगा तो उसे भी फाइव डॉलर का बोनस में इनका टोकन मिलेगा। तो इस तरीके से ज्वाइनिंग है। आप ईमेल का वेट मत करिए कि Gmail एक्टिव हो जाए, दस दिन का इन्होंने टाइम दिया है। आप आउटलुक में अकाउंट बना करके ज्वाइनिंग कर सकते हैं। आइस से बड़ी अर्निंग यहाँ पर हो सकती है या आइस से छोटी अर्निंग हो सकती है, वो फ्यूचर पर डिपेंड करेगा। लेकिन आइस नेटवर्क ने आइस टोकन के बदौलत लोगों को बहुत बड़ी अर्निंग दे चुका है, इसलिए इसे मिस मत कीजिए, फटाफट ज्वाइन कर लीजिए। हंड्रेड परसेंट फ्री ऑफ कॉस्ट का है। एक नए वीडियो के साथ, नए अपडेट के साथ पुनः हाजिर होऊंगा, लेकिन सभी का जो ज्वाइनिंग लिंक है वो सेम रहेगा, REFER CODE केवल अलग-अलग होगा। अगर आपका इसके अलावा भी कोई प्रॉब्लम है, कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। एक नए वीडियो के साथ, नए अपडेट के साथ पुनः हाजिर होते हैं। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।